नवश्कार दोस्तों आपका स्वागत है आपके अपनी यूटिब चैनल में जिसका नाम है द इन्वेस्पेंट कुर्ची आज की इस वोड़ी में हमें लोग बात करने वाले सिपला इस कंपनी के बारे में इस फार्मा स्टॉक के बारे में अगर हम लोग यहां पर देखे तो स्टॉक एक इंपोर्टन रिस्टंस के आज पास पहुत चुका है तो यहां पर इस स्टॉक में अगर आपकी पोजिशन होगी पोजिशनल लेवल पे तो क्या करना चाहिए और लंबे टाइम के अगर आप निवीश को तो क्या करना चाहिए इन दोनों वो दिपर हम लोग व इस वीडियो में बात नहीं करेंगे तो चलिए दोस्तों फटाफोर रीडियो को शुरू कर लाएते हैं लेकिन उससे पहले जरूर कहना चाहिए अगर आपने अब तक बैए इंवेस्मेंट को चैनल को सब्सक्राइम नहीं किया है तो कर लीजे इसके साथ पहला आइकन पर करना ना भूले ताकि हमारे हर एक वीडियो की नोडिशन आप तक पहुचती रहे हैं चलिए दोस्तों करता है स्टॉक का टेकनिकल एनलिसिस अगर हम लोग इस चार्ट को देखे तो यह जो है डेली चार्ट है यानि कि एक कैंडल एक दिन को रिप्रेजन कर रही है और यह ह पूछकर स्टॉक में शार्ट रिकवरी आई है और अगर हम तो उसके बात देखे तो स्टॉक यहां पर अच्छा खासा रैली दिया है निचले देखे अरांड जो है डबल से जादा रिटन दे दिया है दोस्तों अगर हम तो यहां पर इस एरिया को यहां पर नजर करे तो स्टॉक का उगस्ट मन से अब स्ट का देखे तो औलूड से आप्लोग सब्सक् οποika लेगल निकल किया यहां पर निकल के आता है लगबग यहां पे 213 के आसपास जहांपे multiple time stock ने resistance लिया था इसके उपर stock नहीं जा रहा है पिछले 4-5 मेने से अगर हम लोग lower level की बात करें तो lower level पे stock को 701 अगर resistance है तो इस range में अभी stock जो है यहां पर attack चुका है तो यहां पर हम लोग दिख सकते हैं stock को एक resistance है 797 के 800 के आसपास और इस resistance के उपर stock ने यहां पर multiple जाने की कोशिश की थी लेकिन इसके उपर नहीं जा पर रहा है हम लोग यहां पर पीछे भी जाए एक दो मेना तो यहां पर भी stock उस level के उपर जाने की कोशिश तो कर रहा है लेकिन successfully उस level के उपर नहीं बढ़ रहा है profit booking आ रही है तो possibly यहां पर ऐसा फिर से हो सकता है तो अगर आपकी position होगी तो 797 के यहां पर आपको जो है try करना होगा क्यूंकि अगर यहां से थोड़ी उपर stock बढ़ता है तो false breakout में मतला यह वहां पर fresh buying करने के बारे में मत सुच buying क्योंकि यहां पर हमने देखा थी multiple time उस level के आसपास आने की कोशिश की stock ने लेकिन उसके नीचे नहीं गया stock तो range मैं आपको बता रहा हूं 725 से रहे के 750 यह जो range निकल कर रहा है यहां पर fresh buying के लिए stock के बारे में सोच सकता है दोस्तों अगर हम लंबे time का यहां पर endless करने में निकल के आ रहा है तो यहां पर consolation में अगर आप entry करते हो तो possibly इसी level में आप अटक सकते हो तो मैं आपको suggest करूँगा अगर आप लंबे time के player हो तो यहां पर fresh buying के लिए तब तक मत सोचे जब तक stock इसके major resistance 715 के रूपर कम से कम 4-5 दिन यहां पर tick नहीं जाता अगर हम ल वहां से correction आ जाता है सकता है लेकिन यह जो है तोड़ा मुश्किल current level पर मुझे लग रहा है तो यह था मेरा पुसान अले से definitely आप आपका कुद का analysis जरूर कीजिए और उसके बाद इस stock में entry के बारे में सोचे as well as the investment Guruji चैनल को subscribe करना ना बूले also इस वीडियो को आपके friend circle मे share करना ना बूले तो दोस्तों मिलते हैं मैंने नेक्स वीडियो में तिल देन गुद बाई